Audio Jungle.
Subscribe करें B news को और बेल आइकन दबाएँ।
मोदी सरकार के चार साल के कार्यकाल में भारत और नेपाल के रिश्ते हिचकोले खाते रहे हैं। अब एक बार फिर दोनों देश द्विपक्षीय रिश्ते में व्याप्त विश्वास की कमी को दूर करने और विश्वास बहाली को लेकर प्रयास करने शुरू कर दिए हैं। इसी के तहत प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी दो दिवसीय दौरे पर नेपाल पहुँचे हैं। प्रधानमंत्री की इस यात्रा का मकसद दोनों देशों के धार्मिक और सांस्कृतिक संबंधों को नए आयाम देने का है। इससे पहले अप्रैल महीने में नेपाल के प्रधानमंत्री केपी ओली तीन दिवसीय दौरे पर भारत आए थे। 15 फरवरी 2015 को प्रधानमंत्री पद संभालने के बाद केपी ओली का ये दूसरा भारत दौरा था। प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी के दौरे पर प्रतिक्रिया देते हुए नेपाल के विदेश मंत्री ने कहा कि दोनों देशों के बीच विश्वास बहाली बहुत जरूरी है। भारत और नेपाल के बीच ऐतिहासिक, सांस्कृतिक और धार्मिक संबंध हैं। दोनों देश इसी के तहत रामायण सर्किट और अयोध्या जनकपुर बस सेवा की शुरुआत कर रहे हैं। हालाँकि उन्होंने इस बात पर जोर दिया कि नेपाल और ओली प्रशासन किसी भी देश के हस्तक्षेप को रोकने के लिए दृढ़ प्रतिज्ञ है। पिछले कुछ सालों से नेपाल कई समस्याओं का सामना कर रहा है, लेकिन अब समय आ गया है कि दोनों देश स्वस्थ संबंधों के निर्माण पर जोर दें। नेपाल में नई सरकार अपने गठन के बाद से ही भारत के रिश्तों को लेकर सजग है, लेकिन पिछले चार सालों से दोनों देशों ने रिश्तों के कई रंग देखे हैं। साल 2017 में दोनों देशों के बीच द्विपक्षीय स्तर पर वार्ता हुई थी। भारतीय सेना प्रमुख जनरल बिपिन रावत ने और चीन के रक्षा मंत्री जनरल चांग ने सुरक्षा सहयोग मजबूत करने के लिए नेपाल का दौरा किया था। पिछले साल अप्रैल महीने में नेपाल की राष्ट्रपति विद्या देवी भंडारी पहली बार विदेशी दौरे पर गईं और 2015 में पद संभालने के नई दिल्ली का दौरा किया। इस दौरे ने दोनों देशों के संबंधों की महत्ता को दर्शाया। अपने दौरे पर नेपाल की राष्ट्रपति ने राष्ट्रपति प्रणब मुखर्जी और प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी से मुलाकात की और दोनों देशों के द्विपक्षीय संबंधों के विविध आयामों पर बात की। नेपाल की राष्ट्रपति का दौरा दोनों देशों के संबंधों के हिसाब से सफल रहा। इससे पहले 2015 में मधेसी आंदोलन के चलते काफी उतार चढ़ाव देखने को मिला था। संसद में ज्यादा प्रतिनिधित्व और प्रांतीय सीमा को परिभाषित करने की मांग को लेकर भारतीय मूल के मधेशी लोगों ने भारत नेपाल सीमा को ब्लॉक कर दिया था। नेपाली राष्ट्रपति के भारत दौरे से पहले वित्त मंत्री अरुण जेटली ने नेपाल इन्वेस्टमेंट समिट में हिस्सा लिया था और कहा था कि अपने पड़ोसी देश के विकास के लिए भारत हमेशा तैयार है। भारत ने नेपाल में टेक्निकल संस्थान के निर्माण के लिए 44 मिलियन चार दशमलव चार करोड़ रुपए अपने पड़ोसी देश को सहयोग के तौर पर दिया।
हालांकि इस बीच नेपाल में सरकार बदल गई और 70 वर्षीय नेपाली कांग्रेस के प्रेसिडेंट शेर बहादुर देउबा प्रधानमंत्री चुने गए। देउबा ने प्रचंड की जगह कुर्सी संभाली थी। बाद में देउबा ने, जो कि भारत के करीबी माने जाते हैं, दिल्ली का दौरा किया और प्रधानमंत्री मोदी सहित कई नेताओं के साथ मुलाकात की। इसके बाद केंद्रीय मंत्रियों सुषमा स्वराज और सुरेश प्रभु ने नेपाल का दौरा किया। लेकिन इस बीच वन बेल्ट वन रीजन को लेकर नेपाल का झुकाव चीन की तरफ होने लगा, जिसे भारत संदेह की दृष्टि से देखता है। नेपाल के तत्कालीन प्रधानमंत्री प्रचंड ने चीन का दौरा किया और मार्च महीने में बाओ कॉन्फ्रेंस में हिस्सा लिया। उन्होंने शी जिनपिंग और कई सीनियर नेताओं से भी मुलाकात की। 2017 में ही दोनों देशों ने साझा सैन्य अभ्यास किया और श्रीलंका, पाकिस्तान के साथ नेपाल चीन के one belt one road initiative का हिस्सा बन गया। इसके बाद भारत के नेपाल के रिश्तों में रस्साकशी चलती रही। नेपाल के विदेश मंत्री ने कहा कि सार्क समिट क्षेत्र के 1.7 बिलियन लोगों के विकास के लिए एक महत्वपूर्ण प्लेटफॉर्म है। हालांकि हम इसमें आए गतिरोध के लिए किसी एक देश को जिम्मेदार नहीं ठहरा सकते, लेकिन सार्क समिट होनी चाहिए। बता दें कि दक्षिण एशियाई देशों के संगठन सार्क की बैठकें भारत और पाकिस्तान के संबंधों में आई कड़वाहट के चलते बंद हो गई हैं। नेपाली विदेश मंत्री ने कहा कि हम आतंकवाद से मिलकर लड़ रहे हैं, लेकिन तीसरे देश को किसी के खिलाफ नेपाल की धरती का उपयोग नहीं करने देंगे। चीन के साथ रिश्तों पर उन्होंने कहा कि चीन द्वारा फंड किए जा रहे प्रोजेक्ट्स को लेकर भारत ने चिंता जताई थी और कहा था कि वे किसी तीसरे देश के फंड से निर्मित बिजली नहीं खरीदेंगे। हमने इस मामले को प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी के साथ मुलाकात में उठाया और उन्होंने कहा कि वे इस फैसले का।